Hello, what's up guys? My name is Binod Bahadur Thapa and today in this video we will see how to host our awesome MERN application in our VPS server. जी हाँ गाइस, तो आज का video finally last video and बहुत ही ऑसम वीडियो का, क्योंकि हमारा ये जो मर्न एप्लीकेशन था जिसमें हमारे पास हमारा एडमिन पैनल तक है। देखो आप देख सकते हो लॉग आउट हमारा एडमिन पैनल भी मैं आपको जल्दी से दिखा देता हूँ। एंड यार this is our admin panel, देखिए कितना ज़्यादा ऑसम है, जिसमें हम अपडेट बेसिकली सारा कर्ड ऑपरेशन करके मैंने आपको इसमें दिखा दिया था, राइट। तो गाइस आज हम इस वेबसाइट को लाइव कैसे होस्ट कर सकते हैं ऑन VPS server, तो वो मैं आज आपको बताने जा रहा हूँ। बिलीव मी, वीडियो का एंड तक देखिए, आपको बहुत ज़्यादा मजा आएगा एंड आपको बहुत कुछ नया सीखने मिलने वाला है, ठीक है। सो सबसे पहले एक चीज़ देख सकते हो कि इसको मैं ऑलरेडी लाइव होस्ट कर चुका हूँ आप लोगों के लिए स्पेसिफिकली, you know, इस वीडियो को ऑसम बनाने के लिए मैंने जानबूझ के एक नया, आप देख सकते हो यहाँ पे आ, एक तो सेल चल रहा है, अभी मैं आपको बताता हूँ, लेकिन उससे पहले आप देख सकते हो Thapa technical dot site recently अगर आप ध्यान से देखोगे 2025 1 और 8 दिखा रहा है। इस बेसिकली 2024 अभी मैंने दो दिन पहले ही इसको बाय करके मैंने अपना होस्ट आई मीन जो वेबसाइट उसको होस्ट कर चुका हूँ, ठीक है। कल की वीडियो में मैंने आपको बताया था what are the changes we need to make in our application so that हमें ईजी हो होस्ट करने के लिए। तो वो वीडियो को अभी तक चेकआउट नहीं किया तो प्लीज़ कीजिए, क्योंकि इसमें मैंने दो तीन चीज़ें बताई है जो बहुत ज़्यादा जरूरी है, एल्स होस्ट करने में फिर बहुत दिमाग खराब होता है हमें। तो अभी हमारा जो वेबसाइट का कोड है एकदम रेडी है। अब हम उसको बहुत प्यार से बहुत अच्छी तरीके से स्टेप बाय स्टेप मैं आपको समझाता हूँ कैसे होस्ट करना है, ठीक है। तो आ, सबसे पहले तो गाइस मैं आपको एक चीज़ बताना चाहूँगा कि हम जो VPS server यूज़ कर रहे हैं वो है फ्रॉम होस्टिंगर। होस्टिंगर मैं पिछले चार साल से यूज़ कर रहा हूँ, ठीक है। मैं तो अब ये यूज़ कर रहा हूँ इसलिए मैं आपको ये रिकमेंड करूँगा। एंड मेरे पास आप लोगों के लिए स्पेशल कूपन कोड भी है जहाँ पे मैं आपको बताता हूँ। आप देख सकते हो मैं VPS होस्टिंग पे चलता हूँ, यहाँ पे अब मल्टीपल है like one two four five and eight basic. तो आप समझ जाइए कि जितना केबीएम की जो वैल्यू बड़ी होगी उसमें उतना आपको एक्स्ट्रा फंक्शनैलिटी मिलेगा, स्पेक्स अच्छे होंगे उसके। लेट से मेरे पास तो के बी एम फोर है फॉर माई पर्सनल यूज़, लेकिन अभी जो मैं वीडियो बना रहा हूँ वो मैं बना रहा हूँ के बी एम टू पे, जो कि इनफ है मेरे लिए, ठीक है। And let me tell you one more thing कि भाई सेल चल रहा है इसमें, I don't know कब इसका प्राइस बढ़ जाए, तो लिंक मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। Go with one month, sorry one month बोल रहा हूँ, वन ईयर जाइए, ताकि आप उसके साथ थोड़ा खेलिए, थोड़ा समझो कि अच्छा VPS मतलब वर्चुअल प्राइवेट server क्या होता है, कैसे हम कर सकते हैं। मैं तो बस इतना दिखाना चाहता हूँ। देखिए एट थाउजेंड नाइन हंड्रेड है, यहाँ पे बस आपको आके थापा सेवन डाल के अप्लाई कर देना है। तो इससे होगा ये कि जो एट थाउजेंड नाइन हंड्रेड था वो आपका सिर्फ अब एट थाउजेंड फिफ्टीन, मतलब ऑलमोस्ट आपका नाइन फिफ्टी रुपीज़ यहाँ पे कम हो गया है अगर आप मेरा कूपन कोड थापा सेवन यूज़ करते हो। लिंक जो है मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहाँ पे क्लिक करके आप ये जस्ट कूपन कोड ऐड कर दीजिए, आपको मज़ा आ जाएगा। जैसे भी आपको VPS तो बाई करना है, चाहे आप होस्टिंगर से करो या कहीं और से करो, बट अगर यहाँ से करते तो मैं हूँ आपके सपोर्ट में, ठीक है। ऑलराइट, तो I hope ये आप इस तरीके से बाय कर लीजिएगा। एंड हाँ, one more thing, one more thing मैं आपको ये बताना चाहता हूँ, यहाँ पे आप बहुत क्लियरली देख सकते हो hosting a MERN app on a VPS server from start to finish. तो ये जो वीडियो है एक घंटा तीस मिनट का है। इस वीडियो को बताते समय मैंने आप लोगों के समक्ष एक, आप देख सकते हो here we have blogs Thapa technical dot shop है यहाँ पे। सो यहाँ पे होस्टिंगर में देखो एक ब्लॉग बना है, मैं लिख के देता हूँ, इससे up to date latest best blog आपको पूरी दुनिया में नहीं मिलेगा, क्योंकि मैंने होस्टिंगर को बाय करने से देखो लिंक इधर ही है, कोड इधर है, है ना, पूरा जब आप बाय करते हो तो आपको इनिशियल किस तरीके का पेज आता है, उसके बाद क्या क्या करना है, ये सब कुछ मैंने यहाँ पे एक एक स्क्रीनशॉट के साथ गाइस आपको इतने डिटेल्ड में बताया ना। मैं लाइक आज इस वीडियो में भी इसी आ, हमारा ये जो ब्लॉग है इसी का यूज़ करने वाला हूँ। इससे बेटर आपको कहीं नहीं मिलेगा। ए टू जेड ये हम कर रहे तो क्यों कर रहे, सूडो का क्या मतलब है, ये एपीटी का क्या मतलब है, सब कुछ आपको यहाँ पे मिल जाएगा, ठीक है। एंड हाँ, एक और चीज़ मैं बताना चाहूँगा, इसी को लेके ही मैंने वीडियो भी बनाई थी एंड इसमें भी मैंने आपको एक मर्न एप्लीकेशन VPS server पे होस्ट करके दिखाया था। तो अब आपके माइंड में एक क्वेश्चन आ सकता है कि जब वीडियो ऑलरेडी है तो आज इस वीडियो में ऐसा क्या नया आपको सीखने मिलने वाला है। तो let me tell you one thing, 90% ditto जो मैंने इस वीडियो में बताया मैं आज आपको भी इसी में वही बताने वाला हूँ। उल्टा इस वीडियो में तो मैंने आपको पूरा VPS server बाय करने से लेके you know VPS को फर्स्ट टाइम सेटअप करना से लेके मर्न एप्लीकेशन को कैसे ऐड करने से लेके लास्ट तक सब बताया था। लेकिन आज इस वीडियो में मैं इतना सब कुछ नहीं बताऊंगा। मैं चाहूँगा कि आप इस वीडियो को देखिए, पूरा नहीं देखना है, कहाँ तक देखना है मैं आपको बोलता हूँ। If you remember, यहाँ पे मैंने आपको दिखाया था कि हमारे ये जो VPS server है ना, फर्स्ट टाइम सिर्फ मेहनत है, सिर्फ जब आप फर्स्ट टाइम इसको बाय करते हो तब मेहनत लगेगी, क्योंकि VPS आपका आप खुद का एक प्राइवेट server जिसमें आप MERN application, React, Node, Python कह लीजिए, पीएचपी, जावास्क्रिप्ट, कुछ भी लैंग्वेज उठाओ यहाँ पे आप होस्ट कर सकते हो, कोई लिमिटेशन नहीं है। इसलिए फर्स्ट टाइम थोड़ी मेहनत आपको लगेगी एंड that's why मैंने आपको दिखाया था यहाँ पे कि कोड को कैसे ऐड करना है, VPS server कैसे बाय करना है, वो वही है। ओके, या आप देख सकते हो कैसे बाय करना है। Then यहाँ पे आपको दिखा है कि अपग्रेड कैसे करना है लिनक्स में। Then ये नोड को कैसे इंस्टॉल करना है, ऑब्वियसली नोड इंस्टॉल करना जरूरी है, NVM, right. Then we have a MongoDB कैसे इंस्टॉल करना है। Then आप देख सकते हो कि मोंगोडीबी को कैसे अपडेट करना है। Then GitHub को कैसे आप VPS server से कनेक्ट कर सकते हो। तो ये जो थर्टी, I mean ये जो थर्टी फाइव मिनट तक का ये जो वीडियो है ना गाइस, यहाँ तक आप प्लीज़, मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ, हाथ जोड़ता हूँ आप, आपके समक्ष, इस वीडियो को बस ये समझ लीजिए कि ज़िंदगी में बस आपको एक बार ही देखना है इस वीडियो को। एक बार देख के आपने ये जो जो मैंने सेटअप का वो अगर आपने कर दिया, नेक्स्ट टाइम आप कोई भी मर्न एप्लीकेशन उठाओ, चुटकी में आप होस्ट कर दोगे, आपको ये सब का टेंशन ही नहीं लेना है। सो that's why मैं ऑलरेडी इससे डिटेल, I mean जितना डिटेल मैं यहाँ बता चुका हूँ उतना डिटेल शायद अब मैं नहीं बता पाऊंगा, क्योंकि उस समय मैंने बहुत मेहनत की थी इस वीडियो में, ठीक है। तो थर्टी फाइव मिनट तक बस ये गिटहब को कैसे VPS में ऐड करना है वहाँ तक आप इस वीडियो को देखिए, लिंक मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। अब इसके बाद अब आप मेरे इस वीडियो को कंटिन्यू कीजिए।
गाइस तो आई
ऑलराइट गाइस, तो अब हम बिना किसी देर के वीडियो को स्टार्ट करते हैं, लेकिन उससे पहले प्लीज़ गाइस अभी तक अगर आपने मेरे ऑसम चैनल Thapa Technical को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ कर दीजिएगा। एंड सारा Source code जो है आप देख सकते हो कि हमारे कोर्सेस पे जब आप आओगे, we have this world best MERN series, यहाँ पे आपको सारे वीडियोस मिल जाएंगे एंड उसके साथ साथ आपका जो उसका Source code है वो सब कुछ आपको यहीं पर ही मिल जाएगा। बेसिकली इसमें तो कुछ था नहीं, बट आप समझ चुके हो मैं क्या कहना चाह रहा हूँ, ठीक है। एंड जो कल का वीडियो जो था ना गाइस, इस, इसका प्रीवियस वीडियो, उसको प्लीज़ ज़रूर देखिएगा क्योंकि इसमें मैंने कुछ चेंजेस किए जो बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, अ, VPS में होस्ट करने के लिए, ठीक है। तो गाइस अब हम बिना किसी देर के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले आप अपने VPS server पे आइए। जी हाँ गाइस, सबसे पहले आपको अपने VPS server पे आना है, ठीक है। अब ध्यान से देखना, मैं टर्मिनल ओपन कर रहा हूँ, control and then back tick, command prompt या कुछ भी मैं गिट बैश यहाँ पे यूज़ कर रहा हूँ, ठीक है। अगर आपको लगता है नहीं यार मेरे को गिट बैश यूज़ नहीं करना, मैं तो पावर सेल यूज़ करूँगा, आप पावर सेल यूज़ कीजिए या कमांड प्रॉम्प्ट जो भी आप यूज़ करना है आप कीजिए, ठीक है। सबसे पहले एक चीज़, अगर मैं एल एस करता हूँ सो ये जो MERN 2023 करके मेरा जो फोल्डर है ना, उस फोल्डर के अंदर मेरे पास मेरा क्लाइंट एंड then server है। अगर आपने मेरे MERN series को फॉलो किया तो आपको मालूम है कि हमारा फ्रंट एंड क्लाइंट फोल्डर के अंदर है, मेरा जो backend है एंड then जो डेटाबेस है वो मेरे server के अंदर है। तो मैं इंडिविजुअली क्लाइंट को, अ, गिटहब में ऐड करना एंड then server को गिटहब में ऐड करने वाला काम नहीं करूंगा। इन दोनों का जो पेरेंट है that is your MERN 2023 folder, उसको मैं डायरेक्टली मेरे गिटहब का एक बेसिकली गिटहब में एक रेपो बना के वहाँ पे मैं इसको ऐड करने वाला हूँ, ठीक है। तो सबसे पहले कैसे करते हैं, तो सबसे पहले तो आप गिट स्टेटस चेक कीजिए। अगर यहाँ पे आपको आता है not initialise बोल के, then you need to write git and then init. मैं जूम कर देता हूँ आप लोगों के लिए, ठीक है। तब आपको क्या लिखना है, you need to write git and then init. जब आप गिट इनिट लिख दोगे गाइस, उसके बाद अगर आप यहाँ पे चलते हो, है ना, तो अब अगर आप इस तरीके से गिट स्टेटस करते हो तो आपको यहाँ पे मिल जाएगा कि हाँ अब आपका इसमें गिट इंस्टॉल्ड हो चुका है, समझ रहे हो, सिंपल सा। बाय द वे मैं ऑलरेडी गिट इंस्टॉल कर चुका हूँ, डेट्स वाई मेरे को दोनों टाइम में सेम दिखाई दे रहा है। एंड मैं आपको फिर भी एक चीज़ दिखाता हूँ जानबूझ के, मैं मेरे ऑथ वाले पे चल रहा हूँ यहाँ पे। तो गाइस आप देख सकते हो कि please subscribe to Thapa Technical channel, also world best JS courses coming soon. ये आपको मालूम है कि जेएस के ऊपर वीडियो आने वाला है। तो अब देखना मैंने यहाँ पे एक चेंजेस कर दी है, ठीक है। अब अगर मैं गिट स्टेटस करता हूँ आफ्टर गिट इनिट, तो आपको भी कुछ इस तरीके से दिखाई दे रहा होगा जहाँ पे बता रहा होगा कि क्लाइंट वाला पार्ट जो अभी तक, अ, ऐड नहीं हुआ है, server वाला पार्ट अभी तक ऐड नहीं हुआ है। तो आपको कुछ नहीं करना है, आपको खाली git and then add and then dot, git init पहला कमांड, दूसरा कमांड आपका ये होना चाहिए एंटर, ठीक है, आपका वो हो गया। उसके बाद जब आपने ऐड कर दी, अब उसके बाद आपको कमिट करना पड़ता है, हाँ ठीक है। सो आपको अब कमिट करना है एंड एम फ्लैग देना जरूरी है मैसेज। यहाँ पे आप लिख दीजिए my MERN application, my MERN app, ठीक है, इतना ही लिख दो आपको जो मन फर्स्ट टाइम आप कर रहे हो माई MERN app you know आप इस तरीके से लिख के एंटर हिट कर दो। तो ऑल राइट, ठीक है। अब हमने बेसिकली हमारे गिट में, ठीक है, ये हमारे अभी लोकल स्टेज आप कह सकते हो इसको, जहाँ पे हमारे एप्लीकेशन में तो आई मीन हमारा जो लोकल आप कह लीजिए लोकल रेपो रेडी है, बट मुझे ये जो एप्ली गिट है ये मुझे कहाँ चाहिए होगा? ऑब्वियसली ये तो मुझे मेरे गिट हब पे चाहिए ना, समझ रहे हो। गिटहब एक ऑनलाइन कंटेनर है जहाँ पे हम हमारे गिट के बेसिकली जो अभी मैंने एप्लीकेशन है उसको मैं यहाँ पे ऐड कर सकता हूँ, स्टोर कर सकता हूँ। तो दो तरीके हैं रेपो क्रिएट करने के। एक तो आप यहाँ पे जो प्लस साइन दिखता है, है ना, अब बाय द वे आप मुझे यहाँ पे देख सकते हो योर प्रोफाइल, ठीक है। So this is my profile, है ना, तो मैं ऑलरेडी कर चुका हूँ, बहुत सारे आपको मिल जाएंगे यहाँ पे मेरे एप्लीकेशन। जावास्क्रिप्ट का पूरा कोड इधर ही है, रिएक्ट का है, नोड का, सबका ऑलरेडी मैंने फ्री कर रखा है, ठीक है। एंड uh, वही सेम फ्री मैंने यहाँ पे भी कोर्सेज uh, पे भी फ्री करके रखा हुआ है। तो ऑल राइट, मुद्दे से भटकना नहीं है। तो इधर आप प्लस पे क्रिएट करके न्यू रेपो पे क्रिएट कर सकते हो, जिससे आप यहाँ पे अपना नया रेपो क्रिएट कर दोगे, ठीक है। यहाँ पे आप कुछ भी नाम लिख सकते हो, लेकिन उसके बाद थोड़े दो तीन चीज़ें जो थोड़ा हेक्टिक होगा। तो मैं क्या रिकमेंड करता हूँ guys, we have one package in our V S Code editor, ठीक है, जिसके चलते मैं आपको वो पैकेज का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। तो वो बहुत ही ज़्यादा simple, you need to write G H, एक कमांड है, हाँ। देन आपको लिखना है रेपो, बेसिकली रेपोजिटरी, एंड मैं थोड़ा सा और जूम कर देता हूँ आप लोगों के लिए। एंड देन आपको लिखना होगा create, G H space repo space create, and this is it. क्या आपको एक न्यू रेपोजिटरी क्रिएट करना है गिटहब पे? नहीं। मेरे क्या आपको एक एग्जिस्टिंग लोकल रेपो को गिटहब में करना? ऑब्वियसली मैंने ऑलरेडी अपना लोकल रेपो तो बना लिया, right. Git init, git add dot, git commit hyphen m message, खत्म, आपका ये लोकल रेपो बन गया। बस ये तीन लाइन लिखना है। उसके बाद आपको ये G H space repo space create लिख के ऑलरेडी जो लोकल रेपो है उसको गिटहब में ऐड करना है। तो मैंने इसको सेकंड वाले को सिलेक्ट की, local repo as it is रखूंगा। तो गाइस आपसे आपका रेपो का नाम पूछ रहा है, आप कुछ भी नाम दे दीजिए, मन ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री मन थापा, MERN Stack Thapa लिख देता हूँ, MERN Stack and then Thapa, enter, ठीक है। देखो मेरा एक ऑर्गेनाइजेशन है, एक मेरा अपना नॉर्मल है, आपका ऑब्वियसली नॉर्मल रहेगा, तो उस पर एंटर हिट कीजिए। डिस्क्रिप्शन जो मन हो दे दीजिए, पब्लिक चाहिए प्राइवेट चाहिए, मैं पब्लिक कर रहा हूँ ताकि सब उसको एक्सेस कर सके। रिमोट चाहिए ऑब्वियसली चाहिए। और गाइस तो आप जब आपसे ओरिजिन पूछता देन आप येस कर दीजिए, उसके बाद एक नेक्स्ट नेक्स्ट एंड आपका वो होस्ट हो जाएगा, ठीक है। एक बार वो जब होस्ट हो जाता है ना तो आपको, आप देख सकते हो स्क्रीन पे आपको इस तरीके से लिंक दिखाई देता है। एल्स उसके बाद आप एक कमांड ऐड कर सकते हो, गिट remote hyphen and then version, basically remote का वर्जन। तो आपको ये देखिए, आपको इस तरीके से मिल जाएगा, ठीक है। मैंने तो ऑलरेडी MERN Stack करके ऐड कर रखा है। अब अगर इस पर मैं क्लिक करता हूँ तो आप देख सकते हो कि मैं मेरे एप्लीकेशन पे चला जाऊँगा। अब फिलहाल इस पर आपको मिलने वाला नहीं है। तो गाइस आप देख सकते हो कि मेरा इस तरीके से क्लाइंट एंड then server जो है यहाँ पे ऐड हो चुका है, ठीक है। This is my client and then this is my server. तो एक चीज़ याद रखना, आप में से बहुतों को शायद server या क्लाइंट में से कोई एक एज ए submodule भी दिख सकता है। बेसिकली फोल्डर में एक राइट एरो आ जाएगा तो उसको हम submodule बोलते हैं। अगर उस टाइप का कुछ केस आता है देन गाइस सिंपली आप उस फोल्डर में जाके डॉट गिट फोल्डर को रिमूव कर दीजिएगा। डोंट वरी, अगर ऐसा कुछ आए तो प्लीज़ आप नीचे कमेंट कर दीजिए, मैं आपकी जरूर हेल्प करूंगा। बट मेरे केस में कोई प्रॉब्लम नहीं है, बट मुझे इनिशियली आया था बहुत पहले, तो अभी तो सब सेट है एंड आई, आई होप आपको भी नहीं आएगा। तो इतना समझ जाना, अगर फोल्डर में एक राइट एरो करके आता है ऐसे करके, तो समझ जाओ वो submodule है एंड आपका फिर होस्ट में प्रॉब्लम आएगा। आपको दोनों इस तरीके से चाहिए होगा, ठीक है। Alright, so now this is my actual URL. अब इस यूआरएल को मुझे मेरे VPS पे ऐड करना है, सिंपल। देखिए, सो आपको अपने VPS पे आना पड़ेगा। आई होप आपने इस वीडियो को देखा होगा, VPS बाय कर ली होगी। देखो लिंक वगैरह सब आपको ऑलरेडी मैंने प्रोवाइड किया हुआ है। अगेन ब्लॉग्स पे चलते हैं, यहाँ पे हम चलते हैं। ये देखिए यहाँ पे आप क्लिक करके वहाँ पे विजिट कीजिए, VPS पे जाइए एंड क्लिक करके वो Thapa 7 कूपन कोड ऐड करके बाय कर लीजिए, ठीक है। इतना एक बार आपसे हो गया तो फिर यहाँ पे जो जो स्टेप है वो मैं ऑलरेडी वीडियो में बता चुका हूँ। टिल 35 आपको ये देखना है। अब मैं नीचे आता हूँ, ठीक है, और नीचे आना पड़ेगा, और नीचे, ठीक है, इंस्टॉल गिट, ओके, ये भी हम कर चुके हैं, ठीक है। इस तरीके से बहुत सारे प्रोसेस है, प्लीज़ आप वो कर लीजिएगा। All right, this is it. तो ये जो पार्ट दिख रहा है क्लोन your repository, तो अब यहाँ से एक्चुअल है ये वाला जो पार्ट है, इसके नीचे आपको जब भी नया वेबसाइट होस्ट करना होगा ये फॉलो करना है। सबसे पहले हमें हमारे VPS server पे हमें अभी बेसिकली जो मैंने, अ, रियल रेपो बनाया है इसको मैं कॉपी करूंगा। ये देखिए, इसको कॉपी करके मुझे अब यहाँ पे बताना होगा कि भाई अब मुझे इसको होस्ट करना है। So I what I need to do is git clone and then उसका नाम, ठीक है। सो मैं मेरे टर्मिनल पे चल रहा हूँ, मैं ऑलरेडी इसको लॉगिन कर चुका हूँ। लॉगिन कैसे करना है, सिंपल है, आपका रूट जो स्टार्टिंग में आपको मिला था एंड पासवर्ड आपको एंटर करना है, आप इस तरीके से आ जाओगे। देन आपको देखो मैं होम पेज पे हूँ, मेरे ऑलरेडी होम पेज पे कुछ इतने सारे पड़े हुए थे, मैं हटा रहा हूँ, थोड़ा सा जूम कर देता हूँ। You need to write git clone and then enter hit करना है, क्लोनिंग इनटू MERN Stack. अब अगर मैं एलएस करता हूँ तो मुझे मेरा MERN Stack मिल गया। अब सी डी MERN Stack पे मैं चलता हूँ तो मैं MERN Stack के अंदर आ गया। अब अगर मैं एलएस करता हूँ तो मुझे क्लाइंट एंड देन server मिल गया। तो इतना ईजी था कि वंस गिटहब पे आपने उसको ऐड कर दिया, एंड दिस इज मैंडेटरी, करना ही पड़ेगा ताकि कल के दिन कुछ भी अपडेट रहा तो वो वीडियो भी मैं, आई मीन वो पार्ट भी मैं इस वीडियो में बताऊंगा आपको कि अगर कल के दिन आपने कोड में कुछ चेंज की, अब मैं कैसे VPS में अपडेट करूं, क्या अभी इतना सब कुछ जो मैं कर रहा हूँ वापस करना पड़ेगा क्या, ये सारा क्वेश्चन का आंसर एकदम लास्ट में आपको मिल जाएगा, डोंट वरी, ठीक है। ऑलराइट, तो देखिए अब हम यहाँ से फॉलो करते हैं वन बाय वन।
ये हो गया, मैं प्रोजेक्ट के अंदर आ गया। सबसे पहले हमें backend को सेटअप करना है। backend को सेटअप करने के लिए वी हैव लाइक अभी आपको मालूम है we have a package manager you know आप चाहो तो एन पी एम यूज़ कर सकते हो, यान यूज़ कर सकते हो, P N P M use कर सकते हो एंड then बर्न भी इंस्टॉल कर सकते हो। बट एज you know हमने हमारे इस पर्टिकुलर प्रोजेक्ट में क्या यूज़ किया है आपको पता चल जाएगा। आपको क्या करना है, अपने फोल्डर पे आना है, पैकेज डॉट जेसन फाइल पे देखना है एंड इससे आपको ये पता चल जाएगा कि हमने node package manager that is your N P M use किया था। हमने P N P M use नहीं किया था, हमने एन पी एम यूज़ किया था इस वीडियो में, ठीक है। तो जब हमने यहाँ पे P N P M use नहीं किया, I mean N P M use किया है, तो हम हमारे टर्मिनल पे भी वही यूज़ करेंगे। तो देखो क्या करना है, आपको एन पी एम इंस्टॉल करना है। क्या करना है, एन पी एम इंस्टॉल कैसे, सी डी server के अंदर जाना है and then N P M install करना है। आप समझ रहे हो मैं क्या कहना चाह रहा हूँ? जब फर्स्ट टाइम आप इस तरीके से कोई भी फोल्डर गिटहब में ऐड करते हो ना, एक चीज़ नोटिस करना है, इसके अंदर नोड मॉड्यूल्स नहीं होता है एंड विदाउट नोड मॉड्यूल्स आपका रन नहीं करेगा। तो जब आप इसको नॉर्मल क्लोन करते हो, क्लोन करने के बाद आप क्या करते हो, इसके डिपेंडेंसीज को इंस्टॉल करते हो, तो आपको एन पी एम आई या इंस्टॉल लिखना पड़ता है। तो सेम चीज़ हम यहाँ पे कर रहे हैं, फर्क ही इतना ही है बस, ठीक है। So what we will do, C D and then हम चलते हैं server पे। हमें सबसे पहले backend सेटअप करना है, तो मैं server फोल्डर के अंदर आया, मैं बोलूँगा एक काम करो भाई, इंस्टॉल कर दो बस आप जो भी मेरे नोड मॉड्यूल्स रहेंगे। तो अब मेरा जो नोड मॉड्यूल्स इंस्टॉल हो गया, परफेक्ट, अब कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। एंड वंस इंस्टॉल हो गया, आपको मालूम है ना, हमने हमारे इस फोल्डर पे server वाला जो हमारा फोल्डर है वहाँ पे we have a dot E N V file guys, this is our E N V file. इसको मैं कॉपी कर रहा हूँ, ठीक है, क्योंकि नोड पैकेज मैनेजर तो बहुत ज़रूरी है, उसी में ही हमारा डेटाबेस का कनेक्शन, हमारा जेसन वेब टोकन का जो ऑथ है, मेन टोकन का जो की है, सीक्रेट की, वो वहीं पर ही तो है, राइट। तो वो मुझे मेरे VPS पे भी तो ऐड करना पड़ेगा। VPS पे मैं कैसे ऐड करूंगा, उसके लिए आपको नैनो लिखना पड़ता है। Like in normal this is my text editor, आप देख सकते हो मैंने यहाँ पे सब कुछ लिखा, कब क्या करना है। ये मेरा टेक्स्ट एडिटर है जहाँ पे मैं कुछ भी लिख सकता हूँ। But when it comes to your VPS, वहाँ पे हमारे पास text editor, notepad plus plus या माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस, ये सब तो रहेंगे नहीं। VPS तो बेचारे एक server है खाली, तो वहाँ पे हमें मिलता है नैनो करके एक मिलता है, ठीक है। So nano dot E N V, मैं अभी भी server फोल्डर के अंदर हूँ, enter hit and then this is this is it. मैंने मेरे ई एन वी फाइल वहाँ पे इस तरीके से बनाना है, VPS के अंदर ऐसे बनाना है। कंट्रोल एंड then ओ आपको प्रेस करना है, देन आपको एंटर हिट करना है। तो ये अब आपका फाइल क्या हो गया, सेव हो गया। अब आपको बाहर आना है, control and then X, control O to save your file, फिर एंटर हिट करना ही पड़ता है, समझ रहे हो। कंट्रोल ओ सेव करने के लिए फिर एंटर प्रेस करना है, ताकि वो जो बॉटम पे अभी वापस आपको दिख ही जाएगा, मुझे क्लाइंट पे भी तो लगेगा ना E N V file. And then control X press करना है, सी प्रेस नहीं करना है, कंट्रोल एक्स बाहर आ गया, दिस इज इट, खत्म। इतना ही था मेरा। एंड हाँ सी एल एस में कर रहा हूँ, बेसिकली सी एल आर होगा। तो अब भी आपने ई एन वी फाइल पे क्या ऐड की, अगर आपको वो देखना है, देन यहाँ पे आप पता है सी ए टी कैट, बिल्ली, ये बिल्ली नहीं है यहाँ पे, बेसिकली आप समझ जाइए अब कैट का ही यहाँ पे जो बेसिकली इन्होंने ऐसे ही बनाया लिनक्स बेस्ड, जहाँ पे कैट लिखोगे तो अब आप उस फाइल को रीड कर सकते हो डॉट ई एन वी। तो ये देखो मुझे मिल गया, चलो ठीक है, ऑल राइट। उसके बाद क्या है, अब हमें हमारे backend server को स्टार्ट करना है, ठीक है। मैं आपको एक चीज़ बताता हूँ, आप डायरेक्टली एन पी एम स्टार्ट कर सकते हो। तो यहाँ पे आप डायरेक्टली एन पी एम स्टार्ट अगर लिखते हो तो अब आप देखिए, तो गाइस यहाँ पे हमें ना पोर्ट 5000 का एरर आ रहा, बता कुछ देखो एरर नहीं है, ये कनेक्शन सक्सेसफुल हो गया, ठीक है। बता रहा है कि हमारे जो VPS है ना, इससे पहले अगर आपको याद हो मैंने ऑलरेडी आपको मैंने क्या बताया था कि मैंने ऑलरेडी इसको होस्ट कर चुका हूँ एंड इस पर वो 5000 वाला जो पोर्ट नंबर है वो ऑलरेडी यूज़ हो रहा था। फिलहाल अभी तो अभी आपको नहीं दिखाई देगा क्योंकि मैं डिलीट कर चुका हूँ, लेकिन उसके चलते अब मुझे यहाँ पे प्रॉब्लम आ रही है। तो मैं पता क्या कर सकता हूँ, 5000 तो ऑलरेडी यूज़ में है, बता रहा है ना ये, एक काम करते हैं ना, इंस्टेड ऑफ 5000 मैं चलता हूँ मेरे server वाले फाइल पे, 5000 के बदले मैं 5000 एंड देन 1 कर देता हूँ, ठीक है, 5000 एंड देन 1 मैंने कर दिया, दिस इज इट. बाकी मुझे कहीं कुछ करने की नीड तो है नहीं, समझ रहे हो ना, क्योंकि मैंने आपको कल के वीडियो में दिखा दिया था कि अब हमें इतना टेंशन नहीं है। एंड साथ ही साथ आ, आ, मैं आपको एक चीज़ दिखाता हूँ यहाँ पे, लेट्स गो विथ ऑथ, ठीक है, क्योंकि हमें यहाँ पे मिल रहा होता सारा डेटा। एंड फिलहाल अभी यहाँ पे भी इतना कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। मैं यहाँ पे चलता हूँ, ऑथ पे हमारा डेटा है, so dot E N V file. So guys आप देख सकते हो कि मैं मेरे क्लाइंट फोल्डर का जो डॉट ई एन वी फाइल है उस पर आ चुका हूँ। उस पर हमारा ये जो यू आर एल था ना, लोकल होस्ट 5000 पे था, लेकिन अभी जस्ट 5000 तो ऑलरेडी यूज़ है, मैंने server पे 5001 कर दिया, तो यहाँ पे भी मैं 5001 कर रहा हूँ। इसको मैं कंट्रोल एस सेव कर देता हूँ। एंड आपको मालूम है एक चीज़, एंड फिलहाल तो मुझे इसको रन करना है नहीं तो कोई प्रॉब्लम नहीं होगा मुझे। इसको मैं हटा रहा हूँ, ठीक है, एज इट इज़ रखो, कोई बड़ी बात नहीं है। कंट्रोल एंड देन स्पेस, फिर से मुझे ये लगेगा ही लगेगा क्योंकि हमने अभी चेंज कर दिया है, समझ रहे हो। मैंने server वाला फाइल चेंज की, मैंने यहाँ पे आके चेंज किया। मैं वापस देखो गिट स्टेटस, अभी दो फाइल को मैंने चेंज की, तो मुझे अब वापस अपडेट तो करना पड़ेगा, right. So git add, you know, all right, git की स्पेलिंग रॉन्ग है, गिट <laughs> ऐड। तो आई थिंक कि आप लोगों के लिए अच्छा है कि पहले ही आपको पता चल जाएगा अगर बीच में कुछ भी गड़बड़ होता है, कैसे हम हमारे कोड को ठीक कर सकते हैं, कैसे पुश करके वापस VPS में उसको गेट कर सकते हैं। तो मैं जल्दी से गिट कमिट server कोड चेंजेस लिख देता हूँ एंड अब मैं गिट पुश कर दूंगा, ठीक है। मैं गिट पुश कर रहा हूँ तो मेरा ये जो ऑनलाइन गिटहब का जो रेपोजिटरी था ना, वहाँ पे ये पुश हो चुका है। अब मेरा कोड एकदम अप टू डेट है, मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है। मैं क्या करूँगा, अब यहाँ पे आऊँगा, सी डी डॉट डॉट में VPS में आया, server के बाहर में जा रहा हूँ। एक बार इसको मैं क्लियर करता हूँ। सबसे पहले अभी जो मेरा कोड अभी के अभी मैंने आपके सामने अपडेट की, उसको मैं पुल करूँगा, गिट पुल, कोई प्रॉब्लम नहीं। ये देखो यहाँ पे भी आ गया भाई, एक ई एन वी फाइल में चेंजेस आया है, इस यहाँ पे चेंजेस आया है, यहाँ पे कुछ इस तरीके से आया है, ये हमें बता रहा है। चलो ठीक है, मेरा काम हो गया है ना। अब मैं वापस सी डी server पे चलूँगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है। server पे मैं अभी क्या करूँगा, वापस इसको रन करने के लिए N P M and then अब मैं स्टार्ट हिट करूँगा and boom guys, see this is it. पहले 5000 वो उसने बोला ऑक्यूपाई था, मैंने 5001 कर दिया, ये देखो मेरा server रन हो गया, ख़त्म। लेकिन एक प्रॉब्लम यहाँ पे ये है कि, अ, अगर मैं आपको यहाँ पे लेके चलता हूँ, अ, मैं यहीं पे लेके चलता हूँ वैसे तो, लेकिन आपने देखा ना वीडियो थोड़ा लंबा हो सकता है, मैं थोड़ा ज़्यादा बकबक कर सकता हूँ, लेकिन आपको भी मालूम है ये बकबक नहीं है, एक एक चीज़ मैं आपको दिखा रहा हूँ। मुझे VPS पे एरर आया, ऑन द स्पॉट मैंने कोड चेंज की, पुल करके वापस अपडेट कर दिया, अब मेरा ये परफेक्ट हो चुका है नाउ। अब यहाँ पे एक प्रॉब्लम पता है क्या होगा, the problem with this approach is that अगर कल के दिन कुछ एरर आ गया गलती से तो आपका ये जो साइट है ना वो डाउन हो जाएगा। तो हमें वो नहीं चाहिए। मैं ये चाहता हूँ कि अगर कुछ एरर आता भी है तो हम उसको बहुत ईजिली मैनेज कर सके, एंड एक ऐसा कोड भी मुझे लिखना है जिससे मैं उसको बहुत ईजिली रीस्टार्ट कर सकूँ। मैं लाइक एक लूप लगा दूंगा कि आफ्टर एवरी 1 मिनट रीस्टार्ट हो जाए, क्योंकि server अगर स्लो हो गया तो अगर वापस रीस्टार्ट कर देंगे फिर ठीक हो जाएगा, राइट। तो उसके लिए we have a process manager 2, ठीक है। ऑलरेडी ये सब मैं आप इस वीडियो में तो बहुत डिटेल में बता चुका हूँ यार, है ना। तो अब ये जो पार्ट था ना हम इस तरीके से रन नहीं करते, ये तो जस्ट दिखाया मैंने, अच्छा हुआ हमने दिखा देखा क्योंकि एरर आ गया था, अब हमें कोई प्रॉब्लम नहीं। तो हमें ये PM2 को इंस्टॉल करना पड़ेगा। ऑलरेडी आपको बस N P M I hyphen G P M two लिखना है, इंस्टॉल हो जाएगा। उसके बाद ये जो पार्ट दिख रहा है, एक सेकेंड मैं एक काम करता हूँ, यहाँ पे PM2 इंस्टॉल है, इसको कंट्रोल सी दबा दो आप बस, क्लियर। सी डी जो है, आ, रहने दीजिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है। यहाँ पे PM2 आप लिख दीजिए, ओके। अगर PM2 लिख के आपको कुछ इस तरीके का पार्ट आता है, मतलब PM2 install, इंस्टॉल्ड है, मैं ऑलरेडी तो कर ही चुका हूँ। अगर आपके में नहीं आता है तो आप ये वाला लाइन जो है कॉपी पेस्ट कर दीजिएगा। उसके बाद अब हमें क्या करना है, अब हमें एक न्यू टेस्ट फोल्डर क्रिएट करना होगा। तो कहने का मतलब ये है PM2 स्टार्ट, अगर आपको याद होगा हमारे कोड में पैकेज डॉट जेसन server का, ठीक है, ये देखो हम बेसिकली हम अपने कोड को रन करने के लिए backend में क्या करते हैं, nodemon server dot J S file में ये लिख रहा था, राइट। लेकिन एक स्टार्ट स्क्रिप्ट होता है ना, तो ये जो स्टार्ट स्क्रिप्ट में ये जो भी पार्ट है मैं चाहता हूँ ये ऑटोमेटिक चलते रहे, कॉल होता रहे अपने आप, समझ रहे हो। बेसिकली backend को रन करने के लिए ये जो स्टार्ट स्क्रिप्ट है वो अब हम यहाँ पे क्रिएट करें। देखो स्टार्ट, मैं एक नाम दे रहा हूँ उसको, तो कल के दिन अगर मैं PM2 स्टार्ट, ये मेरा server अपने आप रन हो जाएगा। पी एम टू रीस्टार्ट, ये नाम अपने आप मेरा चल जाएगा। तो ये इसको आप कॉपी कर लीजिए बस, ये आप समझ जाइए कि आपके backend को रन करने के लिए हम ये कर रहे हैं, आप इस तरीके से इसको समझिए, ठीक है। मैं यहाँ पे चलता हूँ, एंटर हिट करता हूँ एंड यार दिस इज इट। अब आप एक चीज़ बहुत क्लियरली देख सकते हो कि, अ, दोनों का नाम सेम हो गया है। Let's do one thing, P M two delete zero, ठीक है। ये देखो मैंने इसको डिलीट कर दिया, समझ रहे हो। अभी जस्ट, uh, क्योंकि, uh, जीरो मतलब मेरा ये आईडी एंड ऑब्वियसली मेरा पहले वाला था, तो अभी मैंने ये जो मेरा फर्स्ट वाला है वो मैंने यहाँ पे ऐड कर दिया, ठीक है। तो ठीक है, सी एल एस करके कोई फ़ायदा नहीं है। अभी ये वंस हो जाए तो आप एक बार P M two L S करके देख लो, P M two and then L S, तो आपको पता चल जाएगा कि कितने आपने, आप समझ रहे हो, एक backend के लिए आपको एक बार करना है। अगर आपको कल के दिन एक और प्रोजेक्ट ऐड करना है उसका भी backend तो लगेगा, तो आप यहाँ पे ऐड कर सकते हो। हालांकि आप सेम इस फोल्डर के अंदर तो नहीं रहोगे, बट फिर भी ठीक है, ये हो गया। अब उसके बाद इसको चेक कर सकते हो पी एम टू लॉग्स इस तरीके से, जो टेस्ट server बेसिकली इसका नाम है। एंटर हिट करोगे तो ये देखो मेरा ये हो गया। पहले भी तो रन कर रहा था ना, बट दिस टाइम ये देखो ये लूप है, जैसे हम नोड मॉन में करते हैं, अब ये चलता जाएगा चलता जाएगा। एंड द बेस्ट पार्ट है कि अब अगर मैं कंट्रोल एक्स करके, सॉरी कंट्रोल सी करके बाहर भी आऊँगा तो अब मेरा ये back end basically, uh, behind the, uh, server तो नहीं बोल सकता मैं, बट आप ये समझ लो अब मेरा ये रन चल रहा है, अब मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं, अभी अब मेरा चलता जा रहा है, backend मेरा काम खत्म, ठीक है। ऑलराइट, यहाँ पे आप देख सकते हो कि ये एक कोड है, इसको अगर मैं कॉपी करता हूँ, यहाँ पे पेस्ट करता हूँ, अब एट थाउजेंड नहीं, इट्स फाइव थाउजेंड वन, एंड मैं चाहता हूँ कि आप अपना फाइव थाउजेंड ही रखिए, ठीक है। ये देखो, ठीक है गाइस, इतना हमें रहने दीजिए, हमारा backend रन हो चुका है। मैं क्लियर कर रहा हूँ, ठीक है। मैं यहाँ पे चलता हूँ। नाउ, नाउ अब हमारा जो मेन है वो है हम फ्रंट एंड को कैसे करेंगे। सिंपल है गाइस, सेम जो हमने backend के साथ किया, हम जब भी, अ, कोई एप्लीकेशन करते तो फ्रंट एंड में जाना है, फ्रंट एंड के फोल्डर में जाके हमें इंस्टॉल करना पड़ेगा एंड वहाँ पे भी एक इन्वायरमेंट वेरिएबल क्रिएट करके जो हमारा है वो ऐड करना है, बस सिंपल, ठीक है। तो C D dot dot C D client. तो गाइस सबसे पहले यहाँ पे आप क्या कीजिए, N P M and then install. Obviously client को भी तो इंस्टॉल करना पड़-, पड़ेगा ना, ठीक है। मेरा इंस्टॉल हो गया, सी, अ, क्लियर कर रहा हूँ मैं। अब यहाँ पे भी मुझे नैनो फाइल लगेंगे, आई मीन वो ई एन वी फाइल लगेगा, तो ई एन वी पे मैं चलता हूँ। This is our code, copy कीजिए, paste, control and then O. ये देखो बॉटम पे कुछ इस तरीके से वाइट आता है, enter, control and then X, perfect. मैंने ई एन वी फाइल बना ली, अब कोई प्रॉब्लम नहीं है, है ना। अब मैं यहाँ पे चलता हूँ, ऑलराइट गाइस, तो वंस जब हमारा ये डॉट एन वी फोल्डर जो है हम ये जब ऐड कर लेते हैं तो हमारा वो काम कंप्लीट। अब हमें हमारे फ्रंट एंड को रन करना पड़ेगा, लेकिन हम सिर्फ रन करके काम नहीं चलाएंगे। जब भी बात आती है प्रोडक्शन की तो हमें उसको बिल्ड करना पड़ता है ताकि हमें एक बिल्ड फोल्डर मिले, राइट। एंड वो बिल्ड फोल्डर हम हमारे होस्ट बेसिकली server पे होस्ट करते हैं। लेकिन जब हम वीट यूज़ करते हैं तो हमें बिल्ड फोल्डर नहीं मिलता, हमें डिस्ट फोल्डर मिलता है। तो सबसे पहले हम इसको रन कर लेते हैं, N P M run and then build, ये आपको मालूम है। तो मैं N P M run and then build enter hit कर रहा हूँ। अगर बिल्ड ये सक्सेसफुली हो जाता है मतलब कोई प्रॉब्लम नहीं है। एंड बूम गाइस, मेरा ये बिल्ड हो गया। वंस अब आपका ये बिल्ड हो गया है तब आप एक काम कर सकते हो, अब ये वाला जो कोड है आप इसको प्रीव्यू कर सकते हो, अब आप प्रीव्यू करके अपने वेबसाइट को देख सकते हो। तो इसको मैं कॉपी कर रहा हूँ, यहाँ पे मैं पेस्ट करूँगा। अब एक चीज़ इतना याद रखना कि हम N P N P M use नहीं कर रहे, हम एन पी एम यूज़ कर रहे हैं। तो N P M preview hyphen hyphen obviously लिखना पड़ेगा, एंटर हिट कर रहा हूँ। तो प्रीव्यू क्या है इसको नहीं पता, कुछ वो इस तरीके से बोल रहा है। एक काम करता हूँ, तो अब हम क्या कर सकते हैं यहाँ पे, एंड that is कि जब भी आप P N P M use करते हो ना तो बाय डिफॉल्ट उसके अंदर लाइक इतना कैपेबल है ना, यहाँ पे आपको वो रन करके एक जो कीवर्ड है वो लिखने की नीड नहीं पड़ती है। लेकिन जब हम एन पी एम करते हैं, आपको याद हो फ्रंट एंड को हम कैसे रन कर रहे थे। अगर मुझे मेरे फ्रंट एंड को रन करना रहा, मैं क्या लिखता हूँ, N P M run and then dev, मतलब डेवलपमेंट। जब बिल्ड वाले को फिर N P M run and then build, है ना, हम बेसिकली रन लिखते ही है ना। तो उसी तरीके से यहाँ पे मुझे रन भी तो लिखना पड़ेगा, N P M run and then preview hyphen hyphen host, इस तरीके से। तो ये देखो मुझे मिल गया। अब इसको मैं कॉपी करूँगा, यहाँ पे चलूँगा, ठीक है, ओवर here यहाँ चलता हूँ, एंटर हिट करता हूँ। सो थ्री, ऑल राइट गाइस, ये तो चल ही नहीं रहा है। हम क्या करें अब, मैं आपको बताता हूँ क्यों नहीं चल रहा है। ध्यान, टेंशन नहीं लेना है, मैं आपको बताता हूँ। सब ऑलरेडी ना, एक सेकेंड कहाँ चला गया, या ओवर here, सब ऑलरेडी यहाँ पे दिया, बता भी देखो, you cannot see your website page, जी आप नहीं देख सकते, क्यों, मैं आपको बताता हूँ। अब ये जो एक कोड है ये कॉपी कीजिए, हटाइए, क्लियर, पेस्ट, ये देखो फोर वन सेवन थ्री जहाँ पे हमारा VPS रन करता है उसको डिनाई हुआ है वो, मुझे अब उसको अलाउ करना है। तो ये कोड कॉपी कीजिए, sudo U F W allow इतना। अब मैं एंटर हिट करूंगा, ध्यान से देखो यहाँ पे डिनाई था ना, अब अगर मैं वापस उसी कोड को रन करता हूँ स्टेटस, अब वो मेरा अलाउ हो गया है। मतलब अब ये जो फोर वन सेवन थ्री है उसको मैं कहीं पे भी एक्सेस कर सकता हूँ, एटलीस्ट मैं रन कर सकता हूँ। अब अगर इसको मैं चलाता हूँ, let's see देखते हैं, एज पर रूल तो गाइस ये चल जाना चाहिए, लेकिन अगर नहीं चल रहा है, ऑब्वियसली मेरे में तो फिलहाल आपको अभी ये नहीं दिखाई दे रहा है, बट इतना मैं आपको गारंटी दे सकता हूँ कि आपके में ज़रूर चलेगा। एंड गाइस मेरे में क्यों नहीं चल रहा है, क्योंकि मैंने तो रन ही नहीं किया, मुझे इसको रन तो करना पड़ेगा, या अब ये ज़रूर चलेगा।
एंड बूम गाइस, सी इसी बात पे एक लाइक बनता है। ये देखो मेरा रन हो गया, ये देखो हो गया। अबाउट है, सर्विसेज है, सर्विसेज में डेटा नहीं आएगा क्योंकि backend से कनेक्ट नहीं किया हमने अभी तक, बट या मेरा ये काम हो गया, ठीक है। बट एक प्रॉब्लम ये है ना, जब भी आप वीट यूज़ करते तो प्रोडक्शन के लिए नहीं है, हमें प्रोडक्शन के लिए कुछ पक्का चाहिए, एकदम स्ट्रॉन्ग, राइट। प्रोडक्शन वर्जन के लिए हम वीट यूज़ नहीं कर सकते। So for that we have a Nginx. आपने Nginx बहुत बार सुना होगा, जी हाँ, अब फाइनली उसका काम आने वाला है। तो एक आप एक काम करना, सबसे पहले तो आप इसको वापस डिनाई कर दो, है ना, फालतू में हम नहीं चाहते कोई भी इसको एक्सेस करे, ठीक है, ऑलराइट। तो आपको सबसे पहले Nginx को क्या करना है, इंस्टॉल करना है। वंस इंस्टॉल हो जाता है तब आपको Nginx folder के अंदर जाना होगा। तो जाने के लिए C D forward slash etcetera and gin and gin, एक second, gin and then X, मैं उसके अंदर आ गया। अब इसके अंदर ना दो फोल्डर है बहुत इंपॉर्टेंट, एक है साइट्स अवेलेबल, दूसरा होगा आपका साइट एनेबल्ड करके, कहाँ चला गया, ठीक है मैं दिखाऊंगा, बट एक साइट्स अवेलेबल, एक साइट्स एनेबल। साइट्स अवेलेबल में आपको अपना जो मेन फाइल है वो ऐड करना है, ठीक है, उस पर आपको अपना डोमेन का नाम, backend किस डोमेन पे रन कर रहा है वो ऐड करना है, और किस पोर्ट नंबर पे कर रहा है, और पाथ जो है फाइल का वो ऐड कर देना है। ये जो पार्ट है ये अवेलेबल पे होगा एक कॉपी, एंड उसका रेफरेंस जो है बेसिकली सिंबॉलिक लिंक आपको साइट्स अवेलेबल वाला जो फोल्डर है वहाँ पे पास करना है। साइट्स अवेलेबल, साइट्स एनेबल्ड, इस पे आपको फाइल्स क्रिएट करनी है, उसका सिंबॉलिक लिंक यहाँ पे ऐड कर देना है। एंड यही वो फाइल है जहाँ से हमारा VPS डेटा गेट करके हमें शो कर रहा होता है, रिक्वेस्ट रेस्पॉन्स वाला फंडा, ठीक है। तो बहुत ईजी है। सबसे पहले क्या करना है, जब आप फर्स्ट टाइम इस फोल्डर के अंदर जाओगे, एल एस एंटर करोगे, माय गॉड आपको बहुत कुछ दिखाई दे रहा है, ठीक है, बट इसको आप रहने दीजिए। सबसे पहले आप एक काम कीजिए, C D sites hyphen enabled के अंदर जाइए, ये सबको क्लियर कीजिए and then L S hit कीजिए। तो जब आप एल एस हिट करोगे ना तो आपको इनमें से कुछ भी नहीं दिखाई देगा, क्योंकि ये मेरे ऑलरेडी अपने मेरे खुद के वेबसाइट से जो मैं होस्ट कर रहा हूँ। बट आपको ये एक ज़रूर दिखाई देगा डिफ़ॉल्ट डॉट कॉन्फ, ठीक है। तो आप क्या कीजिए, R M default dot com आप उसको रिमूव कर दीजिए, हटा दीजिए, डिलीट। एंड वंस ये करते तो वापस आप साइट्स अवेलेबल वाले फोल्डर पे आइए, क्योंकि एनेबल्ड पे हमें कुछ भी नहीं करना है, उसका लिंक एंड बेसिकली अवेलेबल पे हम एक फाइल क्रिएट करेंगे, उसका सिंबॉलिक लिंक बेसिकली उसका रेफरेंस हम इस साइट्स एनेबल पे ऐड कर देंगे, बस उतना ही है, इस पर हमें कुछ छेड़ना नहीं है। तो C D sites available available, ठीक है। सो, ठीक है, मैं जानबूझ के हटाता नहीं हूँ ताकि आपको पता चले, एक है साइट्स एनेबल्ड, दूसरा है साइट्स अवेलेबल अवेलेबल। यहाँ पे अब आपको नैनो एंड then आपका जो भी आईपी एड्रेस होगा कॉपी कीजिए and then dot C O N F करके कॉन्फ्रेंस फाइल क्रिएट करना है, कॉन्फ़िगर फाइल सॉरी, एंड उस पर आपको मैं बताता हूँ, यहाँ पे चलना होगा, ये वाला जो पार्ट है इसको कॉपी कीजिए, है ना, यहाँ पे आके पेस्ट कर दीजिए। अब यहाँ पे ना ये जो प्रोजेक्ट का फोल्डर दिखाई दे रहा है, हम किस फोल्डर पे, हम क्लाइंट पे, हमें क्लाइंट को रन करना है। तो क्लाइंट का जो कौन सा फोल्डर है जो हमें रन करना है, ऑब्वियसली डिस्ट फोल्डर रन करना है, समझ रहे हो, ठीक है। मैं सी डी रखूँगा तो बाहर होम पे चला जाऊँगा, MERN stack C D client L S. ये देखो we have a dist folder. ये डिस्ट फोल्डर किसके अंदर है, मेरे MERN stack forward slash client forward slash dist, और वो है मेरा main root. So root MERN stack forward slash client forward slash dist, ये डिस्ट फोल्डर को मुझे रन करना है। आई होप आप समझ गए मैं क्या बोल रहा हूँ। तो मैं वापस यहाँ पे जा रहा हूँ इंजन एक्स के अंदर, अब मैं क्लियर करूँगा। मैं अब C D sites hyphen available के अंदर जा रहा हूँ। अब आप गाइस मुझसे डाउट नहीं पूछ सकते कि क्या हो रहा है अब यहाँ पे, ठीक है, क्योंकि मैंने आपको तो बता दिया। इसको मैं कॉपी कर रहा हूँ, ये देखो, इसको कॉपी करना है प्रोजेक्ट फोल्डर के अंदर मेरा रूट MERN stack क्लाइंट, क्योंकि डिस्ट फोल्डर ही तो है, इसको मैंने ऐड कर दी। आप भी यही ऐड कीजिए क्योंकि ऑब्वियसली आपका भी यही होगा शायद, अगर आप मेरे से कॉपी कर रहे हो तो, ठीक है। एंड इसको control and then O and then enter, control X, आप बाहर आ जाइए। Perfect, this is it. Once ये काम मेरा हो गया, अब आपको सी डी, एक सेकेंड में डायरेक्टली यहीं पे दिखाता हूँ ताकि आपको कोई प्रॉब्लम ना हो, ठीक है। ऑलराइट, तो अब आप एक काम कीजिए, सबसे पहले इंजन एक्स जो है प्रॉपरली काम कर रहा है या नहीं, तो sudo Nginx and then आप टेस्ट कर सकते हो hyphen T. Alright, syntax is okay, मतलब कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब मैंने आपको क्या कहा था, साइट्स अवेलेबल एक बार बन जाता है तो, अ, आप directly, uh, it creates a symbolic link. ये देखो, अब क्या करना है आपको, अ, साइट्स एनेबल्ड के अंदर जाना है और एक साइट्स अवेलेबल में मैंने अभी जो फाइल क्रिएट की थी उसका एक सिंबॉलिक लिंक क्रिएट करना है, बस ख़त्म। इसका मतलब एक रेफरेंस ऐड कर देना और कुछ नहीं। इसको मैंने कॉपी की, C D hyphen hyphen C D sites enabled enter. And, uh, by the way guys, ये फाइल ऑलरेडी एग्जिस्टेड है तो मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। तो फिर भी मैं एक काम करता हूँ, नैनो डॉट, uh, डॉट क्यों लिख रहा हूँ मैं, uh, we have a A P I कहाँ है यार, इट्स अ 62। देखो ये ऑलरेडी यहाँ पे है, ऑलरेडी यहाँ पे ये आ चुका है, ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं। अब आप अपने इंजन एक्स को रीस्टार्ट कीजिए।
अगर ठीक है, सब कुछ परफेक्ट है नाउ. अब सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये है हम हमारे डोमेन को कैसे अटैच करें। फाइल तो रेडी हो गया, अब मुझे मेरे डोमेन को अटैच करना है इस पर्टिकुलर पार्ट के साथ, क्योंकि देखो ना, आप क्या अपने दोस्त को बोलोगे यार एक काम करना sixty two dot seventy two dot fifty nine dot two one eight hyphen four one seven three यहाँ पे जाके मेरे वेबसाइट एक बार चेक कर कैसा है। बोलेगा अभी ये क्या बोल रहा है। आप ये बोलना ज़्यादा पसंद करोगे या Thapa technical डॉट कॉम में जाके एक बार चेक करिए, क्या ईजी है, Thapa Technical डॉट कॉम बोलना ईजी है या इस तरीके का आईपी एड्रेस बोलना ईजी है। तो ये आईपी एड्रेस मुझे नहीं चाहिए, मुझे अब इसमें डोमेन ऐड करना है ना। तो उसके लिए आप देख सकते हो कि मैंने आप लोगों के समक्ष ये दो दिन पहले ही डोमेन बाई की है, होस्टिंगर से ही की है, एंड मुझे सिर्फ एट्टी रुपीज़ पड़ा है ये, ठीक है। पता नहीं मैंने देखा कोई कोई dot site dot X Y Z या डॉट ऑनलाइन ये सिर्फ अस्सी रुपये में मिलता तो मैंने बाई कर लिया, ठीक है। एक साल के लिए अस्सी रुपये में और क्या चाहिए। एंड बाय द वे अगर आप होस्टिंग बाय करते हो तो आपको एक डोमेन तो फ्री मिलता ही है। आपको मैनेज में जाना है, डीएनएस server पे जाना है। एंड मैंने आपको क्यों होस्टिंगर कहा, क्योंकि मैं होस्टिंगर में ही बता रहा हूँ ना, मैं जो करो आपको भी वही करना होगा, आपका काम हो जाएगा। अब यहाँ पे ना दो चीज़ें करनी है। सबसे पहले नेम server चेंज कर दीजिए। अगर आपने डोमेन कहीं और से बाई कर रखा है, लेट से कोई दूसरी कंपनी से, तो वहाँ पे गाइस आप क्या कर सकते हो, ये जो नेम server है, अब ये होस्टिंगर का जो ये VPS है ये आप ऐड कर दीजिएगा। ये जो दो आ, आपको ये नेम सर्वर्स दिख रहा है ना, ये आपके होस्टिंगर VPS का है। आप कोई भी दूसरा आप कह लीजिए गोडैडी या बिग रॉक, ब्लू होस्ट, जो भी हो आप यूज़ कर रहे हो, उसमें आपको डोमेन के अंदर जाके जो उनका डीएनएस रिकॉर्ड होगा, इसको मैं इधर कर देता हूँ। बेसिकली ये जो डीएनएस रिकॉर्ड है यहाँ पे, यहाँ पे आपको चेंज करना होगा। फिलहाल तो अभी मुझे कोई चेंज करने की नीड नहीं, क्योंकि ऑलरेडी मेरे VPS को ही होस्ट कर रहा है, होस्टिंगर का ही नेम server है ये। उसके बाद तो अब आपको दो रिकॉर्ड्स क्रिएट करने होंगे ए टाइप के, that is at the rate मतलब Thapa technical dot com and W W W. कहने का मतलब ये कि कभी आपने बहुत बार देखा होगा, अगर आप Thapa Technical डॉट साइट, तो अभी हम इस पर करना ही है, डॉट क्या है वो ऐसे डॉट शॉप, तो देखो मैंने W W dot Thapa technical dot shop लिखता हूँ तो भी मुझे एट द एंड में क्या मिलता है, मुझे मिलना खाली Thapa Technical डॉट शॉप ही है। यहाँ पे डब्लू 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 डॉट करके ये नहीं आ रहा है ना, सिंपली ये ऑन द स्पॉट आ जा रहा है, समझ रहे हो। तो ये because of this part only, इसी के कारण होता है। And I don't know guys, आज दो घंटा हो गया ये फाइटर चल ही रहा है, but it's okay, I am really sorry background में जो नॉइज आ रहा है उसके कारण। तो आ, ये आपको देखो मैनेज में आपको ये ए ऐड करना है, मैंने ऑलरेडी यहाँ पे बताया हुआ है, ए ऐड करना है, आपको अपना VPS एड्रेस देना होगा। कहाँ से मिलेगा आपको, ऑब्वियसली यहीं से मिलेगा। एंड गाइस मैं बार बार वहाँ नहीं जाने वाला, हमारे पास ऑलरेडी मेरा VPS एड्रेस है।
पॉइंट्स टू ये एंड then add record करना है। एंड ये ऑलरेडी है, ठीक है। उसी तरीके से यहाँ पे चलना है। अब डब्लू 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 नेम पे ऐड करना है। यहाँ पे अब आपको नेम के बदले डब्लू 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 करना है, पॉइंट्स टू ये ऐड रिकॉर्ड कर देना है, ठीक है। तो अब आपका क्या हो गया, इससे डोमेन ऐड हो चुका है। डोमेन क्या हो चुका है, ऐड हो चुका है आपके अपने VPS से, क्योंकि आप अपना VPS का आईपी एड्रेस पॉइंट कर रहे हो यहाँ पे, ठीक है। एंड मैं ऐड रिकॉर्ड कर दूंगा तो ये देखो ये चार हमें ऐड करना है एंड मैं ऑलरेडी ये कर चुका हूँ, ठीक है। अभी बाकी के दो क्या मैं बताऊंगा वो backend के लिए, तो frontend के लिए ये दो हो गया है। जब हमने हमारे VPS पे डोमेन को कनेक्ट कर लिया है तो अब मैं क्यों ये यूआरएल ऐड करूं, क्यों मैं इसका यूज़ करूं, क्यों ना मैं इस यूआरएल के बदले बेसिकली इस आईपी एड्रेस के बदले मैं अपना जो डोमेन का नाम है वो कनेक्ट कर दूं, ऐड कर दूं, तो वो कैसे करेंगे, ठीक है। अब वही अगला स्टेप है। देखो आ, सब डोमेन भी हम क्रिएट कर, देखो अब मैं क्या बोलूँगा, मेरा ये जो कॉन्फ्रेंस बेसिकली कॉन्फ़िगरेशन जो फाइल था आईपी एड्रेस वाला, उसको मैं कॉपी करके Thapa Technical डॉट अभी जो भी आपका डोमेन होगा, लेट से आपका नाम है Shubham, Shubham dot com dot conf या Shubham dot site, Shubham dot online dot, इस तरीके से आपको अपना डोमेन का नाम ऐड करना है, ठीक है। तो मैं इसको करता हूँ कॉपी। बाय the way आपके लिए आपको साइट्स अवेलेबल पे जाना पड़ेगा, हाँ। तो ये तो मैं एनेबल के अंदर हूँ, तो clear C D sites available, इसको मैं पेस्ट कर रहा हूँ। एंड इतना याद रखना कि मेरा ऑनलाइन नहीं है, I have बस साइट है खाली। तो आप नाम अच्छे से ऐड करके आप एंटर हिट कर दीजिए, ठीक है। अब आप नैनो आप चेक कर सकते हो Thapa technical dot site dot com, आप देख सकते हो गाइस आपको कुछ इस तरीके से दिखाई दे रहा है। लेकिन यहाँ पे एक चीज़ आपको एक्स्ट्रा ऐड करना पड़ेगा, एंड that is जब आप ओपन करोगे तो आपको अब आपका जो server का नाम का जो डोमेन है ना, एक एट द रेट वाला, एक डब्ल्यू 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 जो मैंने ऐड की थी वो ऐड करना है। तो मैं यहाँ पे चलता हूँ एंड मेरे पास ऑलरेडी पड़ा है, उसको मैं कॉपी करूँगा, ठीक है। मैं यहाँ पे चलता हूँ इसके बदले, एंड मुझे फॉर सम रीज़न नहीं आइडिया कि इसको मैं एक साथ डिलीट कैसे करूँगा अभी तक, अब मैंने कभी सोचा भी नहीं। देखो आ, एक चीज़ याद रखना, ये पार्ट इंपॉर्टेंट है, Thapa technical dot site, W W dot Thapa technical dot site, आपको अपना साइट ऐड करना है। ये तो मेरा रूट डोमेन था ही, तो मुझे पता चला ये कोड एकदम परफेक्ट है, बाहर में आ गया। अब मैं आपको बताता हूँ, वंस जब आप बाहर आ गए ना, तब आपको क्या करना है। तो अब मुझे बताओ गाइस, अब हमें क्या करना होगा नेक्स्ट स्टेप। मैंने आपको क्या कहा था, साइट्स अवेलेबल में अगर आपने कोई भी फाइल बनाया या एग्जिस्टिंग फाइल को अपडेट की तो उसका रेफरेंस हमें sites available sorry sites enabled वाला जो फोल्डर है उसको देना पड़ता है with the help of symbolic link. तो अब हमें क्या करना होगा, अब हमें वापस सिंबॉलिक लिंक क्रिएट करनी होगी, ठीक है। देखो ना, जो अभी जो मैंने फाइल क्रिएट की उसका सिंबॉलिक लिंक बेसिकली उसका रेफरेंस साइट्स एनेबल्ड को देना होगा, क्योंकि वहीं से हमें डेटा आता है।
sites enabled paste कर रहा हूँ। एंड अगेन हाँ इतना याद रखना कि ऑनलाइन नहीं है मेरा, वो this time S I T E site है। Fail to create a symbolic link, file already exist बता रहा है। ठीक है गाइस, कोई प्रॉब्लम नहीं। एक काम करता हूँ, मैं यहाँ पे चलता हूँ, remove Thapa technical dot site dot config. अब एल एस करूँ तो ऑल राइट, वो डिलीट हो गया, परफेक्ट, मैंने डिलीट कर दी। मैं नहीं चाहता आप लोगों के समक्ष कुछ भी यहाँ पे ऐसा लगे, तो अब मैं एंटर हिट करूँगा, perfect, this time it's okay. अब मैं वापस एल एस करूँगा तो वो आ गया है, है ना, कोई प्रॉब्लम नहीं। तो अब nano Thapa technical dot site dot config, आपने देखा ना, आप ही के सामने मैंने डिलीट भी की, ये देखो मुझे यहाँ पे आ गया वो, कोई प्रॉब्लम नहीं। अब आपको क्या करना है मैं बताता हूँ। अब वापस Nginx को आप रिस्टार्ट कीजिए, सब कुछ सही है। अब हमें backend को चलना है, अब हमें backend को भी सेटअप करना होगा। अब backend के लिए मेरे पास कोई डोमेन तो है नहीं, तो हम हमारा जो डोमेन है उसी का सब डोमेन क्रिएट करके उस पर हम हमारा backend को होस्ट करेंगे। सिंपल, हाँ। Sub domain, if you don't know what is sub domain, please आप इस वीडियो को चेकआउट कर सकते हो। एंड अगेन uh, वो भी होस्टिंगर के ऊपर ही, तो आपको पता चल जाएगा सब कुछ ए टू जेड। तो गाइस देखो, uh, ये जो पार्ट है इसको मैं अपडेट कर दूंगा। ये बेसिकली uh, यहाँ पे गलत हो गया है। बेसिकली ये जो पार्ट है यहाँ पे एपीआई होना है, यहाँ पे A P I dot W W W होना है, एंड बाकी सेम वही है, पॉइंट्स टू आपका VPS का आईपी एड्रेस एंड जो डिफॉल्ट है रहने दीजिए। कहने का मतलब सबसे पहले यहाँ पे आपको लिखना पड़ेगा एपीआई एंड then आपको बी पॉइंट्स टू आपका VPS का IP address and then add record करना है एंड then confirm कर दीजिएगा। सेकंड में आपको A P I dot W W W V P S पे पॉइंट करना है, जो डिफॉल्ट है टाइम, टाइम बेसिकली टाइम टू, मैं भूल गया फुल फॉर्म, बट ये टाइम उतना लेता है, इतना आप ऐड कर दीजिए। तो आप इसको चाहते स्क्रीनशॉट ले सकते हो, ये चार चीज़ें। बस आईपी एड्रेस, मेरे आईपी एड्रेस के बदले आप अपना VPS का आईपी एड्रेस यहाँ पे ऐड कर दीजिएगा। This is it. तो आपने डोमेन जो है उसको ऐड कर दी, backend के लिए आपने अपना एक सब डोमेन भी बना दिया। एंड do आपको मालूम है सब डोमेन क्या होता है। आपका डोमेन के आगे अगर कोई भी आप एक्स्ट्रा वर्ड ऐड कर दे रहे हो तो आपका सब डोमेन हो गया। एंड आप कितने भी सब डोमेन क्रिएट कर सकते हो VPS के अंदर, ठीक है। या दिस इज इट. ये चार काम करना था, तो हमने हमारे backend का जो डोमेन है उसको भी सेटअप कर लिया। अब अगेन आपने जब backend का डोमेन सेटअप कर लिया तो आपको अब बताना पड़ेगा, आपको उसका भी एक फाइल क्रिएट करना पड़ेगा। So here we have this file, ठीक है। इसके लिए अब आपको क्या करना होगा, A P I dot then वो Thapa technical dot site dot का एक फाइल क्रिएट करना पड़ेगा। ये आप देख सकते हो यहाँ पे ये फाइल अब आपको बनाना है।
एंड इसको कॉपी करके पेस्ट करना है। एक काम करते हैं, यहाँ चलते हैं, C D dot dot C D sites available है ना। आप देख सकते हो, अगर मैं यहाँ पे ऑलरेडी आपको दिखाऊं तो मेरे पास ऑलरेडी पड़ा हुआ है वैसे तो। आप ये देख सकते हो इतना सब कुछ है, एंड इतना सब कुछ एक्चुअल में वो होता नहीं है, है ना। ये इतना सब कुछ इसलिए आपको दिख रहा है क्योंकि मैंने इसमें already S S L certificate add किए, बट फॉर योर रेफरेंस मैं इसको डिलीट कर दे रहा हूँ। मैंने डिलीट कर दी, सी क्लियर कर रहा हूँ ताकि आ, मैं आपको अच्छे से दिखा सकूँ। सो नाउ मैं चलता हूँ nano then A P I dot Thapa technical dot site dot conf. इस फोल्डर को आपको, आई मीन इस फाइल को आपको क्रिएट करना होगा। यहाँ पे चल के ये जो फाइल है इसको मैंने कॉपी की, मैंने पेस्ट कर दी। देखो कुछ नहीं करना, इससे पहले हम क्या कर रहे थे, Thapa technical dot site, Thapa tech W W W dot Thapa technical dot site, but this time अब मैंने A P I and then A P I भी ऐड कर दी। एंड हाँ, ये जो प्रॉक्सी वाले में मैंने फाइव थाउजेंड नहीं, मुझे यहाँ पे लगेगा फाइव थाउजेंड वन, क्योंकि मेरा जो ये लोकल होस्ट है, you know मेरा backend का पोर्ट नंबर वो फाइव थाउजेंड वन है। तो ये बस आपको ये चेंज करना है। एंड ये आप मैंने कहाँ से लिया बोलने से ये यही है, पोर्ट आपको अपना चेंज करना होगा एंड डोमेन आपको यहाँ पे ऐड करना है। ऑल राइट गाइस, इतना अगर हो जाता है, वापस यहाँ आइए, control O enter control X, आप बाहर आइए। अब मैं कुछ बोलूँगा नहीं, सीधा C D sites available enable के पास जाऊँगा, ठीक है, वहाँ पे इसका जो रेफरेंस है वो मैं कॉपी करूँगा। दिस टाइम आप देख सकते हो एपीआई है, it's a site and all right. एक गलती हमने कर दी कि वहाँ पे ऑलरेडी वो मेरा पड़ा हुआ है, रिमूव कर दी। अब मैं वापस इसको ऐड कर रहा हूँ। दिस इज इट, मेरा काम हो गया है। तो गाइस कॉन्ग्रेचुलेसन, फाइनली हमारा काम हो चुका है। बट एक प्रॉब्लम होगा, पता है प्रॉब्लम ये है कि अब हमारा डोमेन क्या है, Thapa technical dot site, backend किस पे रन कर रहा है, A P I dot Thapa technical dot site. लेकिन अब हमें हमारा जो ई एन वी फाइल है ना उसको अपडेट करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। इसके लिए मैं क्या करता हूँ, मैं मेरे वेबसाइट पे नहीं जाऊँगा, हमने हमारा जो ई एन वी फाइल तो वो डायरेक्टली हमने हमारा टर्मिनल पे ही बना रखा है। सी डी गाइस आप देख रहे हो तीन घंटा होने वाला है, ये आज उड़ ही रहा है, उड़ ही रहा है खाली, क्या ही कर सकते हैं अब। एंड I know आप लोगों को बहुत डिस्टर्ब हो रहा होगा ये बैकग्राउंड नॉइस से, बट अब उसके चलते मैं अपना काम रोक दूँ ऐसा तो होगा नहीं, ऐसे तो डेली उठता रहता है है ना। तो आप देख रहे हो ना गाइस घर से काम करने की परेशानी आप देख रहे हो ना। तो सी डी यहाँ पे अब आपको वन पे चलना पड़ेगा पहले तो सी डी क्लाइंट पे जाइए, ठीक है, nano dot E N V, ये बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि पहले हम इसको टारगेट कर रहे थे, बट दिस टाइम अब मेरा जो ए पी आई है ना गाइस यहाँ पे रन नहीं कर रहा है वो। ऑल राइट, इसको हटा रहा हूँ, वो इस A P I dot Thapa technical and मैं फिलहाल अभी के लिए एस हटा रहा हूँ क्योंकि अभी तक मैंने S S L certificate add नहीं की है। तो ये एक चेंज आपको करना ही पड़ेगा, बाकी कुछ चेंज नहीं करना है। तो कंट्रोल ओ एंटर, पता चला ना हमने क्यों चेंज की, क्योंकि अब ये लाइव हो चुका है। अब वो लाइव में भी वो 5001 पे थोड़ी हो रहा होगा, हमारा खुद का एपीआई इस डोमेन पे रन कर ही रहा है। कंट्रोल एंड देन एक्स. अब मुझे इसको वापस रिस्टार्ट करना पड़ेगा, तो आ, मैं चलता हूँ N P M run and then build. मैं वापस इसको N P M run and then build करता हूँ। Guys N P M run build आपको लिखना ही पड़ेगा, जब भी कुछ चेंज करोगे आपको ये लिखना ही पड़ेगा। एंड अगर सब कुछ सही है मतलब मेरा अब ये फ्रंट एंड काम कर चुका है, ठीक है, backend की तो कोई टेंशन है नहीं। एंड बूम गाइस, अब आप देख सकते हो कि हमारा Thapa Technical डॉट साइट जो है होस्ट हो चुका, बट नॉट सिक्योर बता रहा है क्योंकि SSL certificate तो नहीं डाली है। server के बाहर आओ, जी हाँ, यहाँ पे अब आप पेस्ट कर दीजिए, ठीक है। जो यहाँ पे लिखा है एज इट इज़ रहने दीजिए, कोई चेंज करने की नीड नहीं है। ये जो पार्ट है आपका अपना डोमेन जो भी है उसके साथ डॉट साइट डॉट साइट, ठीक है। ये थोड़ा सा समय लेगा। Select the appropriate, renew and replace this certificate, reinstall this existing, reinstall कर लेते हैं, वन कर लेता हूँ। आपने देखा क्या प्रॉब्लम हो रहा है मेरे साथ कि मैं ऑलरेडी वो कर चुका था इससे पहले, इसलिए ऐसा मेरे साथ आ रहा है। एंड uh, और क्या कर सकते हैं, now let's do for our API के लिए। वो हमने फ्रंट एंड डोमेन के लिए कर ली, हमारा backend को भी हमें सिक्योर करना ज़रूरी है। मुझसे वापस सेम चीज़ पूछेगा अभी ये साइट, I know आपको दिख नहीं रहा है, बट मैं अब बस अपना साइट चेंज कर रहा और कुछ नहीं कर रहा। One, attempt to reinstall this existing certificate, ठीक है। मैं ये कर रहा हूँ, आपको थोड़ा सा शायद डिफरेंट आएगा, या ये मेरा काम हो गया। नाउ देखो, after reinstalling S S L certificate, पहले हम एच टी टी पी कर रहे थे, नाउ अब हमें उसको एच टी टी पी एस ऊपर से, ये देखो यहाँ पे ये SSL certificate भी अब ऐड हो गया, तो एकदम सिक्योर अभी है। ये देखो लॉगिन पे भी अगर मैं कुछ भी उल्टा फुल्टा लिखूंगा मुझे एरर आ रहा है, इनवैलिड ईमेल एड्रेस। तो अब मैं चाहूँ कुछ भी करूँ, देखो starting S S L certificate add करने से पहले मुझे नहीं आ रहा था, बट आपको आज आपको ज़रूर आ जाता वो, आपको टेंशन नहीं लेना। बट देखिए हमने इसको होस्ट कर दी, एंड आपने देखा होगा कितनी दफ़ा, वाह दफ़ा वर्ड यूज़ की मैंने, बट कितनी जगह पे मुझे कितना एरर आया, लेकिन मैंने कुछ नहीं किया, मैं फट से गया चेंज की, वहाँ पे आके इधर ऐड कर दिया। इतना तो अब आपको पता चला कहाँ कहाँ हमें चेंज करना था और कहाँ हमें चेंज नहीं करना था, ठीक है। सो या गाइस दिस इज इट. आज इस वीडियो के लिए इतना ही। मैं आपको हाईली रिकमेंड करता हूँ इस पोस्ट को पढ़िए, इस वीडियो को एक बार ज़रूर देखिए, मज़ा आ जाएगा आपको। एंड अगर कुछ भी प्रॉब्लम हो रहा तो कमेंट कीजिएगा। मैं फिर भी अभी आपको रिकमेंड करता हूँ, अभी तक अगर आपने होस्टिंग का बाय नहीं किया तो ज़रूर कर लीजिएगा, क्योंकि आ, मुझे लगता है बाकी जगह पे भी सेम यही प्रोसेस है। बाकी VPS अगर कोई इससे आप बाय करते हो, बट अगर आप होस्टिंगर से करो तो आपके सामने है मैंने क्या स्टेप फॉलो की, क्या नहीं किया, एंड कितनी ईजिली मैंने कोई ही पे भी एडिट नहीं किया। द मोमेंट मैंने एंटर हिट करके रिफ्रेश किया, डेटा आ गया। इतना फास्ट है ये, ठीक है। So guys this is it, this is the end of awesome MERN series. अब बहुत जल्द JavaScript world best JavaScript series आने वाला है, मर्न का ई कॉमर्स आएगा एंड और भी बहुत सारी चीज़ें आएंगे। तो 2024 बहुत ऑसम होने वाला है, आप उसको मिस नहीं कर सकते। सो गाइस प्लीज़ वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिएगा, दोस्तों के साथ भर भर के शेयर कर दीजिएगा। कुछ भी डाउट आ रहा है, कहीं पे कुछ परेशानी आ रही है तो कमेंट जरूर कर दीजिए। मैं कल के दिन वीडियो बनाऊंगा फ्री में, अब आप कैसे होस्ट कर सकते हो, है ना। ऑसम या guys this is it. Please subscribe कर दीजिएगा। मिलता हूँ मैं अब आपको नेक्स्ट वीडियो में। Till then guys, thank you so much, take care.